इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Kerashine-K Lotion दो एंटीफंगल दवाओं से मिलकर बना है जो त्वचा के फंगल संक्रमण और रूसी का प्रभावी ढंग से इलाज करता है। यह संक्रमण का कारण बनने वाले कवक को मारता है और खुजली और जलन से राहत देता है। Kerashine-K Lotion केवल बाहरी उपयोग के लिए है और इसे आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार इस्तेमाल किया जाना चाहिए। दवा की एक पतली परत केवल साफ और सूखे हाथों से त्वचा के प्रभावित क्षेत्रों पर ही लगानी चाहिए। दवा लगाने से पहले और बाद में अपने हाथ धोएं। अगर यह आपकी आंखों, नाक या मुंह में चला जाए तो पानी से धो लें। आपके लक्षणों में सुधार होने में कई दिनों से लेकर हफ्तों तक का समय लग सकता है, लेकिन आपको नियमित रूप से इस दवा का उपयोग करते रहना चाहिए। दवा की बेहतर प्रभावकारिता सुनिश्चित करने के लिए उपचार का कोर्स पूरा किया जाना चाहिए। यह दवा आमतौर पर बिना किसी सामान्य दुष्प्रभाव के उपयोग करने के लिए सुरक्षित है। हालांकि, अगर आपको आवेदन साइट पर जलन, लालिमा और त्वचा में खुजली जैसी प्रतिक्रियाओं का अनुभव होता है तो अपने चिकित्सक से परामर्श करें। यह संभावना नहीं है कि आपके द्वारा मुंह या इंजेक्शन से ली जाने वाली अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके को प्रभावित करेंगी, लेकिन अगर आपने हाल ही में रूसी के लिए किसी अन्य दवा का उपयोग किया है तो इसका उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें। गर्भवती महिलाओं के लिए दवा की सिफारिश नहीं की जाती है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।